ओम स्री गने सायनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच मार्च मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाब के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्थ होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल परिणाम प्राप्थ होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्थ होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़मानने अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रापर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला हैं जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिन्दिकी पूरी तरह से जिएंगे जै दोस्तो आपका मनोबल और पूर रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जा दोस्तों आपकी थोड़ी सी भी मेहनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जा दोस्तों इसलिए आज आप शमय का सद्यों लगता है दोस्तों परिवार का माहूल आज खराब होनी की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्तितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता प्राकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम् आपको अपने कार इस्तल को लेकर भी आज कुछ ऐसंतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बना हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तों साती सात गलत ल करना पड़ सकता है मानसिक असांती के साथ सात कर व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तता परिस्तानियों से कर योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती हैं अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहें दोस्तों साती सात आपक के लिए आज कुछ परिशानियां अद्पन कर सकता है बच्चों पर ज़्यादा अनुश्राशन रखना उनके लिए परिशानियां खड़ी कर सकता है इसलिए अपने श्वभाव में आज आप थोड़ा लचीला पन्लैं पिता का सम्मान करें कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तो साती सात आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तो आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी स्रंखला के पनपने के करण आपको समझस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तो बात कर लेती हैं अजब की लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तो अगर आपके दमपत्ते जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जा दोस्तो प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अति उत्तम रहेगा जा दोस्तो विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कार्य आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखना होगा अठे अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपके गुप्त योजनाएं आपके काम में ज़्यादा फायदे देंगी ज्या दोस्तो इस समय कहीं से आज आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जह दोस्तो वैवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्थिती रहेगी कारों आज आपके लिए सभी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथ साथ आपको पेसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पेसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से संबन्दित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन सुबासुब ग्रहों की इस्तिती के कारण आज आपको शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के पेलणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे ज्यां दोस्तो शारारिक्षे ज्यादा मानसिक स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जड़त है आपको अपने क्रोध पर आज नियन तरण रखना होगा साथिसाथ दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात के लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या है दोस्तों आज आप इस नान आदी से निर्वत रहुने के बाद भगवान बजरंग बली जी की प्रतिमा के सामने एक चमेली के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और साती सात वहीं बैठ कर एक बार बहुती सच्य मन से बहुती स्रदभाव से हनवान चालिसा का पाठ एक बार आ आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लहीं हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको सीग रही सुप फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार रहे बहुत यासानी से भगवान बजरंग बली का असिरवाद से बनने लगेंगे दोस्तों बगवान बजरंग बली का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद